हेलो गाइस, technical knight में आपका स्वागत है। आज की जो अपडेट है वो B E L Bharat electronics limited की तरफ से है। इसमें I T I diploma वालों के लिए परमानेंट बेसिस पर रिक्रूटमेंट निकल के आई हुई। तो इस वीडियो में जानेंगे कौन कौन से ब्रांच एलिजिबल हैं, कितनी कितनी सीटें आपको देखने को मिलेगी। देखिए, हमें इसके ऑफिशियल साइट पर इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डायरेक्ट वेबसाइट पर आ जाएंगे। अभी ऑफिशियल साइट पर अभी आपको कोई भी रिक्रूटमेंट देखने को नहीं मिलेगी I T I diploma basis पर। तो अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आउट हुआ है, जैसे इसका फुल नोटिफिकेशन आउट होगा हम तब डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी देख लेते हैं शॉर्ट नोटिफिकेशन में क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं। Bharat electronics limited रक्षा मंत्रालय के अधीन भारत सरकार का एक उपक्रम है। भारत की एक नवरत्न और प्रमुख पेशेवर electronic company Bharat electronics limited corporation अपनी गाजियाबाद यूनिट के लिए, ये गाजियाबाद यूनिट उत्तर प्रदेश के लिए रिक्रूटमेंट निकल के आई हुई है। देखिए, सबसे पहले देख लेते हैं पद ग्रेड, कार्यकाल, अर्हता यानी अनुभव, शाखा कौन सी है, आरक्षण के साथ पदों की संख्या कितनी गई है और जो एज लिमिट्स आपकी एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से काउंट की जाएगी और आपकी सैलरी क्या होगी। देखिए, इंजीनियरिंग सहायक प्रशिक्षु E A T wage group group आपका रहेगा सेवन, जिसमें स्थायी यानी कि परमानेंट बेसिस पर होने वाली है। थ्री ईयर का इंजीनियरिंग डिप्लोमा चाहिए आपका। इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए सात सीटें रखी गई, जिसमें you are की तीन, ओ बी सी की दो, अनुसूचित जाति की एक और आर्थिक रूप से कमजोर यानी ई डब्ल्यू एस की एक सीट रखी गई है। इलेक्ट्रिकल की तीन ही सीट हैं, जिसमें you are की दो और ओ बी सी की एक सीट है। मैक्सिमम एज लिमिट अट्ठाईस साल रखी गई है। वेतन आपका चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये बेसिक हो जाएगा, लगभग आपको चालीस से पैंतालीस हज़ार सैलरी इन हैंड मिल जाएगी। मैकेनिकल वालों के लिए बारह सीटें रखी गई, जिसमें you are की तीन, ओ बी सी की तीन, एस सी की तीन और ई डब्ल्यू एस की भी तीन रखी गई है यहाँ पर। उसका technician C wage group four स्थायी यानी कि परमानेंट बेसिस पर जॉब हो जाएगी आपकी। High school plus I T I plus एक साल का शिक्षुता राष्ट्रीय शिक्षुता प्रमाण पत्र का कोर्स होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक की सीट है बारह, इलेक्ट्रिकल की दो सीट है, फिटर की दस सीटें हैं। इसमें कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है। इसमें भी मैक्सिमम एज लिमिट अट्ठाईस साल रखी गई है। यहाँ पर आपकी जो सैलरी स्ट्रक्चर है बेसिक आपका इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाएगा, तीन परसेंट इंक्रीमेंट के साथ बयासी हज़ार मैक्सिमम दिया हुआ है। आयुर्वेदिक चिकित्सक, विजिटिंग चिकित्सक अधिकारी, होम्योपैथिक में ये सारी सीटें दी हुई हैं। देखिए, पद संख्या एक और दो के लिए आवेदन की अंतिम तिथि जो होगी आपकी इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस रखी गई है। पद संख्या जो भी ये तीन चार पाँच रखी गई हैं, इसके लिए दिनांक एक दो दो हज़ार चौबीस को बी ई एल गाजियाबाद में एक वॉक इन साक्षात्कार आयोजित किया जाएगा। यानी कि जो भी ये आपकी रिक्रूटमेंट रखी गई आयुर्वेदिक चिकित्सक वगैरह की, इनमें इंटरव्यू के आधार पर है और ये आपका सी बी टी के आधार पर सिलेक्शन होगा। सो दोस्तों, यही एक अपडेट देनी थी। वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक करें, चैनल को भी नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आउट हुआ है, जैसे फुल नोटिफिकेशन आउट होगा हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। सो गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।